हेलो दोस्तों, आज मैं आपको एक से बढ़कर एक बहुत ही इजी और tasty chicken के स्टार्टर्स बताने जा रही हूँ, जिसे बनाने के लिए बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स लगेंगे। तो आप इसे कोई भी पार्टीज़ में या फिर स्नैकिंग के लिए झटपट बना सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम बनाएंगे chicken 65। इसके लिए एक बड़े से बोल में हम ले लेंगे बोनलेस chicken. तो यहाँ पे मैंने बाइट साइज पीसेस रखे हैं, यानी करीबन 250 से 300 ग्राम है। इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा नमक, 1 टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्ची का पाउडर, 1 टीस्पून धनिया पाउडर, आधा टीस्पून मैं डाल रही हूँ गरम मसाला, 2 टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट। फिर मैं इसमें डालूंगी 2 टेबलस्पून कॉर्नफ्लावर, 1 टेबलस्पून चावल का आटा, 2 टीस्पून लेमन जूस और इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे, जैसे सारे chicken के पीसेस अच्छे से कोट हो जाए इस मसाले के साथ। और यहाँ पे मैंने एक अंडा लिया है जिसको हम अच्छे से फेंट लेंगे थोड़ी देर के लिए और इसको डाल देंगे हम chicken के ऊपर और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे मैरिनेट होने देंगे करीबन 15 मिनट के लिए। नेक्स्ट यहाँ पे मैंने तेल रखा है गर्म होने के लिए। जैसे ही गर्म हो जाएगा इसमें पीसेस डालते जाएंगे एक एक करके। तो सारे पीसेस डाल दीजिए, बहुत सारे पीसेस भी मत डालिएगा वरना तेल का टेम्परेचर कम हो जाएगा। तो सारे पीसेस डालने के बाद इसे फ्राई कीजिए 2 से 3 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर, या फिर जब तक chicken अच्छी तरीके से अंदर से पक ना जाए और ऊपर अच्छा सा गोल्डन ब्राउन रेडिश कलर ना आ जाए। तो इसे फ्राई कर लेंगे 3 से 4 मिनट के लिए। ये देखिए एकदम बढ़िया तरीके से फ्राई हो गए, क्रिस्पी हो गए, गोल्डन ब्राउन हो गए ऊपर से। तो इन्हें निकाल देंगे, बहुत ही बढ़िया दिख रहे हैं और इन्हें प्लेस कर देंगे किचन टॉवल के ऊपर या टिश्यू पेपर के ऊपर। और इसी तरह से सारे chicken के पीसेस फ्राई कर लेंगे। आप चाहें तो इसे ऐसे ही गर्मा गर्म इंजॉय कर सकते हैं, थोड़ा सा चाट मसाला डाल के चटनी के साथ। नेक्स्ट एक पैन में मैं ले रही हूँ 1 टेबलस्पून तेल। इसमें मैं डालूंगी आधा चम्मच ज़ीरा। जैसे ही ज़ीरा फटने लगेगा इसमें मैं डालूंगी 1 टीस्पून बारीक कटी हुई लहसुन। इसे फ्राई करेंगे थोड़ी देर और फिर मैं डाल दूंगी 2 से 3 हरी मिर्ची, 2 से 3 सूखी लाल मिर्च, 8 से 10 करी पत्ता, 1 टेबलस्पून मैं डाल रही हूँ लाल मिर्ची का पेस्ट। आप चाहें तो सॉस भी यूज़ कर सकते हैं। और इन सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे मैं स्प्रिंकल कर रही हूँ बिल्कुल थोड़ा सा पानी, ताकि मसाला अच्छे से बेस तैयार हो जाए। मतलब मसाला बेस ये देखिए तैयार हो गया, अच्छे से उबल गया है। तो बस अब इसमें हम डाल देंगे हमारे फ्राई किए हुए chicken के पीसेस और इन सारी चीज़ों को अच्छे से टॉस कर लेंगे बस 1 से 2 मिनट के लिए, जैसे सारे chicken के पीसेस में बढ़िया सी कोटिंग आ जाए इस बेस मसाले की। तो बस इसको ओवर कुक बिल्कुल नहीं करना है वरना chicken हार्ड हो जाएगा। तो ये हमारा बढ़िया सा मसालेदार एकदम बढ़िया सा कलर आ गया, स्पाइसी chicken 65 तैयार हो गया। इसे आप गर्मा गर्म इंजॉय कर सकते हैं। लग रही है ना बिल्कुल शानदार recipe. नेक्स्ट बनाएंगे मेरा फेवरेट chicken lollipop, जिसे बनाने के लिए एक बोल में मैं ले रही हूँ 4 टेबलस्पून मैदा और साथ ही मैं डाल रही हूँ 2 टेबलस्पून कॉर्नफ्लावर। आप चाहें तो अरारोट भी यूज़ कर सकते हैं। इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक, 1 टीस्पून लाल मिर्ची का पाउडर, 1 टीस्पून मैं यूज़ कर रही हूँ रेड चिली पेस्ट या सॉस भी, और अच्छे कलर और स्पाइसीनेस के लिए। फिर मैं डालूंगी 2 टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट। फिर मैं डाल रही हूँ 1 अंडा जिसको मैंने फेंट के रखा था, 2 टीस्पून सोया सॉस, और 1 टीस्पून विनेगर। इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे जैसे इसका गाढ़ा घोल तैयार हो जाए। ये देखिए एकदम गाढ़ा घोल तैयार हो गया। तो इस वक्त मैं इसमें डाल रही हूँ 2 से 3 टेबलस्पून पानी, ताकि इसकी थिक कोटिंग कंसिस्टेंसी तैयार हो जाए, ताकि मैं इसमें मैरिनेट कर सकूँ। तो ये देखिए गाढ़ा मिक्सचर तैयार हो गया है। और इस वक्त मैं इसमें डाल रही हूँ 1 पिंच food कलर। वैसे ये ऑप्शनल है, लेकिन इससे बिल्कुल वो मार्केट जैसा लुक आता है। तो कलर थोड़ा सा डाल दीजिए, कम ज़्यादा जैसे आपको पसंद हो। और ये गाढ़ा घोल तैयार हो गया है। तो इस मैरिनेशन में हम डाल देंगे chicken lollipop के पीसेस। तो आज मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ करीबन 10 से 12 chicken लॉलीपॉप्स। और इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे, मतलब सारे chicken lollipop को अच्छे से कोट कर लेंगे इस मैरिनेशन के साथ। और इसे रेस्ट करने रखेंगे बस 10 से 15 मिनट के लिए। नेक्स्ट यहाँ पे मैंने तेल रखा है गर्म होने के लिए। जैसे ही गर्म हो जाएगा इसमें एक एक करके लॉलीपॉप डालते जाएंगे, कम ज़्यादा जैसे आपकी कढ़ाई में आते हैं। और इसे मीडियम हाई फ्लेम पर पकने देंगे करीबन 3 से 4 मिनट के लिए। इन्हें पकने में ज़्यादा समय बिल्कुल भी नहीं लगता क्योंकि बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट होते हैं अंदर से। तो इसे 3 से 4 मिनट के लिए पकने दीजिए, जैसे कि बढ़िया से क्रिस्पी हो जाएं बाहर से और अंदर तक पक जाएं। आप चाहें तो इसे नाइफ से भी इंसर्ट करके चेक कर सकते हैं कि chicken अंदर तक पका है कि नहीं। वैसे 3 से 4 मिनट काफ़ी हो जाते हैं। तो बस ये एकदम अच्छे से फ्राई हो गया, ऊपर से अच्छा सा कलर भी आ गया क्योंकि हमने इसमें पिंच कलर भी यूज़ किया था। तो इसे निकाल देंगे किचन टाल के ऊपर। इसी तरह से सारे फ्राई कर लेंगे। देखिए कितने बढ़िया दिख रहे हैं। आप इसे ऐसे ही ड्राई इंजॉय कर सकते हैं थोड़े चाट मसाला और चटनी के साथ। नेक्स्ट इसके शेजवान chicken lollipop बनाने के लिए एक पैन में मैं ले रही हूँ 1 टेबलस्पून तेल। जैसे ही गर्म हो जाएगा मैं इसमें डालूंगी 1 टेबलस्पून बारीक कटा हुआ अदरक, 1 टेबलस्पून बारीक कटा हुआ लहसुन। इन दोनों चीज़ों को फ्राई कर लेंगे। फिर मैं इसमें डाल रही हूँ 2 teaspoon soya sauce, 3 tablespoon tomato sauce और 2 टेबलस्पून भर के शेजवान सॉस। ये घर की बनी हुई शेजवान सॉस है जिसका लिंक आप नीचे डिस्क्रिप्शन में चेक कर सकते हैं। इन सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे एक बेस बनाने के लिए। बहुत ही बढ़िया दिख रहा है मसाला। और अगर आपको ज़रूरत लगे तो बिल्कुल हल्का सा पानी यहाँ पे स्प्रिंकल कर सकते हैं गाढ़ा बेस बनाने के लिए। तो ये देखिए बेस मसाला तैयार हो गया। इसमें हम डाल देंगे हमारे तैयार किए हुए chicken lollipop के पीसेस और इसको अच्छे से मिक्स करके टॉस करके पकाएंगे बस 1 से 2 मिनट के लिए, जैसे सारे chicken के पीसेस अच्छी तरह से लटपट जाएं, कोट हो जाए इस बढ़िया से फ्लेवरफुल शेजवान स्पाइसी सॉस के साथ। ये देखिए अच्छे से कोट हो गए। बहुत ज़्यादा कुक नहीं करना है वरना फिर से कड़क हो जाएगा। बस थोड़ा सा टॉस कर लीजिए इसको और फिर इसमें हम लास्ट में डाल देंगे फ्रेश धनिया और इसे भी मिक्स करेंगे। तो बस ये बढ़िया से एकदम झटपट घर का बना हुआ ताज़ा शेजवान chicken lollipop तैयार हो गया है। आप इसे एंजॉय कीजिए और आपको मज़ा आ जाएगा। इसको मैं सर्व कर रही हूँ इस पत्ते के ऊपर, जस्ट फॉर the look. लग रहा है ना एकदम मज़े का। नेक्स्ट बनाएंगे KFC style fried chicken, जिसके लिए मैंने यहाँ पे 4 लेग पीसेस लिए या फिर इसे ड्रम स्टिक भी कहते हैं। इसे मैंने अच्छे से धो लिया था और इसको मैं यहाँ पे थोड़ी थोड़ी दूरी पर चाकू से इसे स्लिट्स लगा लूँगी ताकि मसाला अंदर तक के अच्छे से जाए और मैरिनेट पूरा अंदर तक के सोख ले।
नेक्स्ट एक बड़े से मिक्सिंग बोल में मैं ले रही हूँ 1 कप दही। इसे अच्छे से फेंट लेंगे और इसमें मैं डालूंगी 1.5 कप पानी और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो बेसिकली छाछ ही आप डायरेक्टली छाछ ही यूज़ कर सकते हैं अगर पास है तो। फिर मैं इसमें डालूंगी 1 चम्मच नमक, 1 टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट, आधा टीस्पून लाल मिर्ची पाउडर और आधा टीस्पून मिक्स्ड हर्ब सीजनिंग। इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये बेसिक मैरिनेशन तैयार हो गया। इसमें हम डाल देंगे चिकन के पीसेस और इसे अच्छी तरह से डुबा लीजिए, जैसे सारे चिकन के पीसेस अच्छे से डूब जाएं इस छाछ में, मसाला छाछ में, और पूरा पार्ट एकदम जूसी हो जाए, अंदर पूरा अंदर तक के मसाला जाना चाहिए। अब है एक इम्पॉर्टेंट चीज़, इसको 3 से 4 घंटे तक के मैरिनेट करना है, या फिर आप चाहें तो 10 से 12 घंटे के लिए, या फिर ओवरनाइट भी सोक करके रख सकते हैं। नॉर्मली रेस्टोरेंट्स में या KFC में ये पूरी रात तक के भिगाए जाते हैं, या फिर कभी-कभी वो पूरे दिन के लिए भी भिगाते हैं। तो इसे ऐसे ही भिगा के छोड़ देंगे, करीबन कम से कम 4-5 घंटों के लिए तो आपको रखना ही है। तो जब तक ये भीग रहा है इसकी कोटिंग बना लेते हैं। एक बोल में हम डालेंगे 1 कप मैदा। नेक्स्ट मैं इसमें डालूंगी आधा कप कॉर्नफ्लावर और फिर मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़े से कॉर्नफ्लेक्स। ये प्लेन कॉर्नफ्लेक्स है, आज ईजिली मार्केट में मिल जाते हैं। करीबन आधा कप इसको ऐसे हल्का सा क्रश करके डाल देंगे और इसको थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे कोटिंग के लिए। और अब है इसमें खेल मसाले का। तो इसमें KFC डालता है पूरे 11 सीक्रेट स्पाइसेस। तो वो 11 स्पाइसेस सबके पास तो अवेलेबल नहीं होते हैं, तो मैं जो मसाले यूज़ कर रही हूँ वो मैं आपको बताती हूँ। तो सबसे पहले इसमें जाएगा आधा टीस्पून नमक, 1 teaspoon oregano, 1 teaspoon red chilli flakes, आधा टीस्पून काली मिर्च का पाउडर, आधा टीस्पून रेड चिली पाउडर, आधा टीस्पून मिक्स्ड हर्ब सीजनिंग। इन सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। और वो जो 11 सीक्रेट स्पाइसेस KFC डालता है उसकी सारी लिस्ट मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप चाहें तो वो सारे मसाले यूज़ कर सकते हैं। तो ये कोटिंग रेडी हो गई है। नेक्स्ट एक बोल में मैं 2 अंडे बीट कर लूँगी और इसमें मैं डालूंगी बिल्कुल थोड़ा सा पानी, करीबन 2 टेबलस्पून पानी, और इसे अच्छे से बीट कर लेंगे। तो ये देखिए चिकन भी काफ़ी अच्छे से मैरिनेट हो गया, एकदम अंदर तक के पूरा रस चले गई है इसमें। तो अब इसको हम कोट कर लेंगे। तो सबसे पहले इसको ड्राई मिक्सचर में अच्छी तरह से कोट कर लीजिए चारों तरफ, ताकि अच्छे से एकदम लटपट जाए इस मसाले के साथ। और उसके बाद हम इसको कोट कर लेंगे अंडे में, क्योंकि ये सूखी कोटिंग रहेगी ना बाहर तो अंडा अच्छे से एब्जॉर्ब कर लेगा। तो बाहर से एकदम अंडे की कोटिंग लगा लीजिए, उसको एक्स्ट्रा को निकाल दीजिए। और फिर जैसे अंडे की कोटिंग इसमें लग जाएगी, वापस से इसको हम कोट कर लेंगे सूखे वाले कोटिंग के ऊपर, मतलब ये कॉर्नफ्लेक्स वाले चूरे के ऊपर। ये देखिए, तो ये डबल कोटिंग हो गई। इसकी वजह से जो हमारे KFC के पीसेस हैं बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनेंगे। तो इसी तरह से सारे पीसेस कोट कर लीजिए। सबसे पहले डाल दीजिए सूखे मसाले में, मतलब सूखे कोटिंग में, थोड़ा अंडे में, वापस से सूखे कोटिंग में, तो आपकी डबल कोटिंग हो जाएगी।
तो ये देखिए सारे पीसेस तैयार हो गए कोटिंग के साथ। अब हम इनको फ्राई करेंगे। तो यहाँ पे मैंने तेल रख दिया गर्म होने के लिए, इसमें ये फ्राई करते जाएंगे। तो इस वक्त फ्लेम हमें लो मीडियम के बीच में रखना है, मतलब कंसिस्टेंट मीडियम पे आप रख सकते हैं, क्योंकि हमारे पीसेस बड़े हैं तो इन फ्राई होने में थोड़ा सा ज़्यादा समय लगेगा ताकि अंदर तक ये पक जाए। तो इसे हाई फ्लेम पे बिल्कुल भी नहीं पकाइएगा, वरना ये ऊपर डार्क हो जाएंगे और अंदर से कच्चे रह जाएंगे। तो इसे थोड़ा थोड़ा ऐसे पलट पलट के पकाते जाइए, बहुत ज़्यादा स्टर नहीं करना है वरना टूट जाएंगे इसके जो कोटिंग और जो फ्लेक्स है। इसको हल्का सा ऐसे स्टर करके पकाते जाइए करीबन 4 से 5 मिनट के लिए, या फिर जब तक ये पूरे तरीके से गोल्डन ब्राउन और क्रिस्पी ना हो जाए। और अगर आपको चेक करना है कि ठीक से अंदर तक के पका है कि नहीं, क्योंकि पीसेस बड़े हैं, तो आप चाकू डाल के भी चेक कर सकते हैं कि अंदर तक सॉफ्ट है कि नहीं। तो बस ये पूरी तरीके से पक गया। इसी तरह से सारे चिकन के पीसेस फ्राई कर लेंगे। तो बस ये हमारा KFC style fried chicken pieces तैयार हो गए हैं। ये देखिए कितने क्रिस्पी है और अंदर से एकदम सॉफ्ट और जूसी। इसे आप गर्मा गर्म इंजॉय कर सकते हैं केचप या फिर डिप के साथ। थी ना बिल्कुल आसान सी recipe. और अब बनाएंगे क्रिस्पी चिकन फिंगर्स, जिसके लिए एक बोल में मैंने लिया है करीबन 300 ग्राम मिन्स चिकन, यानी कि चिकन का कीमा इजीली मिल जाता है मार्केट में। पर अगर आपको ये नहीं मिले तो आप बोनलेस चिकन के पीसेस को भी food प्रोसेसर में या ब्लेंडर में डाल के ऐसी कंसिस्टेंसी तक के ला सकते हैं। फिर हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक, थोड़ी सी काली मिर्च का पाउडर, आधा टीस्पून लाल मिर्ची का पाउडर, आधा टीस्पून रेड चिली फ्लेक्स और आधा टीस्पून मैं यूज़ कर रही हूँ मिक्स्ड हर्ब सीजनिंग। फिर मैं इसमें डालूंगी 2 टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट, एक छोटा प्याज जिसे मैंने इसे बारीक काटा है, और एक्स्ट्रा टेस्ट के लिए मैं डाल रही हूँ 4 टेबलस्पून ग्रेटेड चीज़। आप चाहें तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। फिर डालेंगे फ्रेश धनिया और इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे, जैसे सारा मसाला इसमें अच्छे से कोट हो जाए, मतलब मैरिनेट जो हमने चिकन को मिन्स किया है ना, उसमें मिन्स चिकन में अच्छे से लटपट जाए पूरा मसाला चिकन के कीमे में। तो ये देखिए हमारा चिकन का बेस तैयार हो गया है। अब इसको हम फ्रिज में रखेंगे सेट करने के लिए करीबन 15 से 20 मिनट के लिए। वैसे आप चाहें तो इसको अभी अगर आप हैंडल कर सकते हैं तो अभी कटलेट्स बना सकते हैं, लेकिन मैं इसको थोड़ा सा सेट करने के लिए फ्रिज में रख दूंगी ताकि मैं इसके ईजिली कटलेट्स या कबाब्स बना सकूं। तो इसे मैंने थोड़ी देर फ्रिज में रख दिया था सेट करने के लिए। अब अपने हाथों में हल्का सा तेल लेंगे और इसके कबाब्स, कटलेट्स, राउंडल्स, टिक्कियाँ जैसे आपको पसंद है आप बनाते जाइए। तो मैं इसका थोड़ा सा लंबा और ओवल शेप ऐसे बना रही हूँ, ये देखिए इस तरह से, क्योंकि मुझे ऐसा शेप पसंद है। आप चाहे तो प्लेटफॉर्म के ऊपर भी ऐसा रोल कर सकते हैं। मैं ऐसा लंबा चिकन फिंगर जैसे बना रही हूँ, आप चाहें तो टिक्कियाँ भी बना सकते हैं। इसको हम डाल देंगे प्लेन फ्लावर के ऊपर, मतलब मैदा के ऊपर बस मैं कोट कर रही हूँ। ये प्लेन मैदा ही है, इसमें मैंने कुछ भी नहीं डाला है। और मैदा के बाद मैं इसको डिप कर दूंगी फेंटे हुए अंडे में। तो बस इस बोल में मैंने अंडा ऐसे ही फेंट दिया है बिना नमक के, क्योंकि हम इसको वैसे भी आप कोट करने वाले हैं ब्रेड क्रम्स के साथ, तो ब्रेड क्रम्स में काफ़ी नमक होता है। तो उसको ब्रेड क्रम्स के ऊपर ऐसे अच्छे से कोट कर लीजिए चारों तरफ से, ताकि इसमें अच्छी सी कोटिंग आ जाए। ये देखिए ये एक चिकन फिंगर तैयार हो गया है। और अगर आपको इसको डबल कोट करना है तो आप इसको फिर से अंडे के ऊपर डाल दीजिए और तुरंत ब्रेड क्रम्स में डाल दीजिए, तो आपकी डबल कोटिंग भी हो जाएगी।
तो यहाँ पे मैंने आज सिंगल कोटिंग ही की है, आप चाहे तो डबल कोटिंग भी कर सकते हैं। सारे chicken फिंगर्स तैयार हो गए हैं। इसको आप छोड़ सकते हैं फ्रिज में, ये 2 से 3 दिन तक ये अच्छे रहते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे मैंने तेल रखा है गरम करने के लिए। इसमें एक एक करके सारे chicken फिंगर्स डालते जाएंगे और इसे फ्राई करेंगे 3 से 4 मिनट के लिए मीडियम हाई फ्लेम पर, जब तक ये बढ़िया से गोल्डन ब्राउन और क्रिस्पी ना हो जाए। वैसे chicken कीमा है इसके अंदर तो इसे पकने में बहुत ज़्यादा समय नहीं लगता है। तो ये देखिए एकदम बढ़िया से गोल्डन ब्राउन हो गया, बहुत क्रंची भी दिख रहे हैं। इसको निकाल देंगे किचन टाल के ऊपर और इसी तरह से बाकी का बैच भी फ्राई कर लेंगे। तो बस एक गर्मा गर्म एकदम क्रंची chicken फिंगर्स एंजॉय करेंगे केचप, डिप या फिर शेजवान सॉस के साथ। थी ना बिल्कुल मज़े की recipe. तो अगर आपको आज की सारी recipes पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Bye bye.